किसान के लिए लगबग तीन लाख रुपे उसका स्टार्टिंग में खर्चाता है रहबेट्स पलस केज यह से केज बने होते हैं फिडर बॉक्स होते हैं सर कुछ वाटरस निपल लगी होती है उसके अलावा किसान का कोई ज़्यादा खर्च नहीं आता लाख रुपे उसके सैड के ओपर खर्चाता है लाख से लाख वीश जार के आसपास लगबग 4-4 लाख रुपे में किसान का एक काम चालू हो जाता है जैसे हम उसको 100 रभेट देते हैं जिसमें कि 70 फीमेल होती है और 30 मेल होते हैं सत्तर फीमेल जो हैं हर 45 जन में उसको सड़े 300 बच्चा वो निकालती है हमारी एवरेज के इसाब से एक फीमेल से लगबग 5 बच्चों की अवरेज निकलती है इन्टू 70 करते हैं तो लगबग सड़े 300 बच्च उसका निकलता है सड़े 300 बच्च नबबे दिन में बिकने के वो लाइक होता है लगबग पोने 2-2 केजी का उसका वजन हो जाता है जो की मार्किट में लगबग 1,40,000 के आसपास का सेल होता है वो हमारे हिसाब से जो हम किसान को एग्रिमेंट देते हैं लगबग हर 45 जन में उसका जो प्रोडक्शन त्यार होता है 1,40,000 के आसपास का सेल करता है हम उसमें लगबग 50-60% एक्सपेंस उसका मानते हैं के धेरे पास ठोडके आने का ट्रांसपोर्टिंग लगता है उसको जो हम आपास नीकालगे देते है किशान को लगबुग 25,000-30,000 का महीन का एक अवरेज हम निकाल के देते हैं की डीफिनेट उसको प्रोफित आता है क्या होता है कि जैसे ये पूरा हमारा फिमेल का रहता है पूरा लाइन इधर में सर मेल का रहता है सोरज निकलने से पहले हम एक अच्छा टाइम मानते हैं क्रोसिंग के लिए जैसे कि ये फिमेल जो होता है तो फिमेल को उठा के हमें मेल के डोर में हमें डालना पड़ता है मै एक टाइब तो हम हराज़ारा डालते हैं शबी रेबिट्स को जैसे कि बर्सी गाया, जीज का हो गया, सेकेंड एक एजुलूसं करके ग्रास आता है रेबिट के लिए उसको काफी अच्छा और प्रोटिन्स वाला मलब हराज़ारा हम बोलते हैं ε dzieci γêMaybe나면 और आना जाता है तो घर पे ग्रान हो जाता एक जाता है किज से मका हो गया है chilag export हो गया सर्षों का ग्रय अपनाब गेहूं का चोकर हो जाता है जाओं हो जाता है कि अ ब्राइस-पोलिष जाकर लिए यह सब चीजें हम मिलाते हैं और दाने में डालते हैं इसका एक तो कोश्टिंग वाइज किसान को अच्छा रहता है कि बीसक रुपे के अंदर में यह सब आजाता है है लिल्माज टो हम स्कुल कड़े भी जी पॉस जैसे गोर्मेट के लिए हम सप्प्लाई करते हैं जितने अपना युनिस्टी जो होती है अकरी कल्च दुनिश्टी जो पॉती है वेक्षिन टी अइपाटमें होती है इसका जो मेट जो होता है इसके अंदर कैस्ट्रोल जो है वो जीरो परसेंट होता है जैसे पोल्टरी को भी हम कमपेरिजन करते हैं इस बिजनस के साथ उसमें 64 डिजी जोती है रेवेट फार्मिंग के अंदर कोई ऐसी बेमारी नहीं है पलस जो फैट है रेवेट मेट के अच्छा माना गया है अच्छा अच्छा लगा प्लस प्रोफिटेबल भी मेरे को यह बिजनस उससे कहीं ज्यादा गुना अच्छा लगा मैं रेवेट फार्मिंग से बोथ अच्छा प्रोग्रेस किया हूं मैंने जमीन भी अपना परचेज किया है कुछ गाडी भी मैंने सहर में मैंने मकान भी लिया है तो एक दो चीजे मैंने बहुत अच्छी मलब रेवेट फार्मिंग से किया है